कहख रहा है, दो संख्याओ का योग 15 है, जाशेर उनके बितक्रमों का योग 3 बटा 10 है तो संख्याओ ग्याद करें, तो माना, पहली संख्या बराबर में एक्स, दूसरी संख्या बराबर में य मन लेता है, ठीक है? प्रस्न से क्या कहा रहा कोशन में कि दो संख्याओं का योग यानि X प्लस Y कितना दिया है पंदरा पहला सभी करण अब क्या कहा रहा है उनके बितक्रमों का योग तो X का बितक्रम एक बटा X हो जागा Y का बितक्रम एक बटा Y हो जागा और बराबर में 3 बटा 10, दोनों का योग, अल्सियम लो, यहाँ पे x y, यहाँ जगा y प्लस x बराबर में 3 बटा 10, तो यहाँ देखो y प्लस x का मान, हम यहाँ पे 15 नहीं लिख सकते हैं, चली लिख देते हैं, तो यहाँ पे 15 और बटा में x y बराबर में 3 बटा 10, हम देखो यहाँ तो हमें बनाना है कि 2-4 वाले रैकिक समिकरण के रूप में अगर आप यहाँ सोचे को कि सर यहाँ से X का मान निकल के यहाँ रख दें तो वो तो आपका दिवगाद समिकरण बन जागा इसलिए हम लोग इसको परयोग नहीं करेंगे हमें यहाँ दो चरवाले रैकिक समी करन से ही बनाना है इसलिए थोड़ा आप चेंज करेंगे हम लोग यहाँ पर फॉर्मुला लगाएंगे x-y का whole square तो इसका फॉर्मुला हो जाएगा x-y का whole square यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं न x plus y का whole square और minus का 4xy देखो इसको तोड़ोगा ना तो x square plus y square plus 2xy होगा और यहाँ minus 4xy है घटेगा तो आजागा x square plus y square minus 2xy इसी करना formula होता है देखते हैं x minus y का square इसका फॉर्म इसका केतना value है तो इसका 15 है और इसका तो यहाँ पर 50 है चलो इसके बाद देखते हैं x minus y का whole square बड़ाबर 25 minus 200 x minus y बड़ाबर जागा root under 25 plus minus लगेगा तो x minus y बड़ाबर plus minus 5 तो case पहला पहला हो जागा x plus y बड़ाबर 15 पहला समिकरन और यहाँ से एक ले लेंगे x minus y बड़ाबर में 5 यह दूसरा समिकरन फिर case दूसरा लेंगे case second x plus y बड़ाबर 15 यह पहला समिकरन दिया है और एक और ले लेंगे x minus y बड़ाबर minus का 5 ऐजे यह थड़ ले लेते हैं तो इन दोनों कॉलक्सॉल करेंगे x और y का मान निकल जाएगा है ना